Educational Technology के एक और वीडियो में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे मुबाइल डिवाइस के तुरू Google Meet के जरीए आप कैसे स्क्रीन को प्रेजन करके Slides, Video, Images इतियादी को शेर कर सकते हैं यह आप देख रहे हैं Google Meet का आइकन जैसे ही आप अप क्लिक करते हैं यह इंटरफेज आपको मिलता है यहाँ पर नियू मीटिंग आप बना सकते हैं लिंक शेर कर सकते हैं या फिर आप मीटिंग कोड के जरीए Google Meet को स्टार्ट कर सकते हैं और जैसी ही आप Google Meet के इंटरफेज में पहुंचते हैं इस तरह से दिखाए देता है टॉप राइड साइट टीन डॉट को क्लिक करेंगे तो तीसे नमबर पर प्रेजंट स्क्रीन का उप्शन होता है जैसी क्लिक करेंगे आपको नोटिफिकेशन मिलता है स्टार्ट प्रेजंटिंग करेंगे उसके बाद allow पर क्लिक करेंगे तो मीट यहां पर बताता है आपको की कैप्चर हो रही है आपकी स्क्रीन और इस तरह से जैसी allow आप करते हैं आप शेयर कर सकते हैं स्क्रीन यहां पर जो भी आपको प्रेजिंट करना है स्लाइड वीडियो उसको शेयर कर लेंगे और इसको कर सकते हैं यहां पर एक एक करके यह विडियो आप प्ले कर सकते हैं या फिर कोई इमेजिस जो दिखा रहे हैं फाइल्स हैं डॉक्यूमेंज हैं PDF है खुच भी आप शेयर कर सकते हैं यहां पर और एक बार जब शेयरिंग हो जाती है तो वापस आप स्टॉप प्रेजन पर क्लिक करेंगे तो आप Google Meet के इंटरफेस में आएंगे और वापस अपनी क्लास ले सकते हैं प्रोग्राइम कर सकते हैं और फिर उसके बाद मीट को एंड कर सकते हैं